Unacademy. Let's crack it.
चलिए अब हम पढ़ने वाले हैं मध्य प्रदेश के कुछ प्रमुख व्यक्तित्व, ठीक है। इसके बाद इनके अंतर्गत हम जो है मध्य प्रदेश के कुछ प्रमुख राजनीतिक और अलग-अलग क्षेत्रों से संबंधित जो व्यक्ति है, जो जिनका अहम रोल है मध्य प्रदेश के अंतर्गत, तो उनके बारे में हम यहाँ पे जानेंगे और उससे संबंधित जो है कुछ क्वेश्चन को यहाँ पे हल करेंगे, ताकि आपका ये टॉपिक है चारों डायमेंशन में यहाँ पे कवर हो जाए। तो चलिए देख लेते हैं एक एक करके सभी को। जैसे सबसे पहले हम बात करेंगे मध्य प्रदेश के कुछ प्रमुख राजनीतिज्ञ, जिसके अंतर्गत आपको सबसे पहले पर्सन देखने को मिलेंगे मध्य प्रदेश के अंतर्गत मौलाना बरकतुल्ला जो थे उनके बारे में। देखिए यहाँ पे हम बेसिक तौर पर जो है इनका जन्म देख लेते हैं। अठारह सौ चौवन में इनका जन्म जो है मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल के अंतर्गत हुआ था और ये अमेरिका में गदर पार्टी के संस्थापक सदस्यों में से एक थे। इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय मंच पर भारत की आज़ादी के लिए अपना पक्ष रखा। नवंबर उन्नीस सौ तेरह में इन्होंने गदर नामक जो साप्ताहिक समाचार पत्र भी निकाला, जिसके संपादक डॉक्टर बरकतुल्ला और रामचंद्र थे। बीस सितंबर उन्नीस सौ सत्ताईस को इनका निधन हो गया। फिर कैलाश नाथ काटजू की अगर बात करें तो इनका जन्म जो है अठारह सौ सत्तासी को यहाँ पे देखने को मिलता है मध्य प्रदेश के अंतर्गत जो इंदौर के निकट एक रियासत थी जावरा रियासत, इसमें हुआ था। उन्नीस सौ सत्तावन से सड़सठ तक जो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में भी ये रहे। फिर द्वारका प्रसाद मिश्र की अगर बात करें तो ये जो है उन्नीस सौ एक में जो है इनका जन्म हुआ था। उन्नीस सौ बीस में जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन में शामिल होकर इन्होंने अपना राजनीतिक जीवन शुरू किया। उन्नीस सौ तिरसठ से सड़सठ तक मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री भी रहे, ठीक है। और उन्नीस सौ बाईस में इन्होंने शारदा का जो श्री शारदा है उसका संपादन भी किया। इनकी कुछ पुस्तकें भी प्रमुख है, जैसे कि जो कृष्णायन है, अनुदिता है, इसको देखने को मिलता है। रविशंकर शुक्ल मध्य प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री, ठीक है। और इनका जन्म जो है अठारह सौ सतहत्तर को यहाँ जो है सागर जिले में हुआ था, ठीक है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रसिद्ध नेता, स्वतंत्रता सेनानी थे। उन्नीस सौ छप्पन में अस्तित्व में, मतलब जो है ये एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में अस्तित्व में आए, मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री थे। उन्नीस सौ छप्पन में ही इनकी जो है मृत्यु हो गई, ठीक है। गोविंद नारायण सिंह की अगर बात करें तो ये देखिए उन्नीस सौ बीस में जो है इनका जन्म हुआ था सतना के अंतर्गत, और उन्नीस सौ अड़तालीस में इन्होंने भारतीय प्रशासनिक सेवा से त्यागपत्र दे दिया तथा राजनीति में शामिल हो गए। उन्नीस सौ सड़सठ में प्रदेश के मुख्यमंत्री भी बने थे। दो हज़ार पाँच में इनकी मृत्यु हो गई। सुंदरलाल पटवा की अगर बात करें तो उन्नीस सौ चौबीस में जो है इनका जन्म मध्य प्रदेश के अंतर्गत मंदसौर में हुआ और उन्नीस सौ बयालीस से इन्होंने राजनीति में प्रवेश किया। उन्नीस सौ नब्बे से बयानवे तक ये मुख्यमंत्री के पद पर रहे मध्य प्रदेश में। मोतीलाल वोहरा की अगर बात करें तो उन्नीस सौ अट्ठाईस में जो है मध्य प्रदेश में इनका जन्म हुआ। उन्नीस सौ पचासी में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री बने। इन्होंने भारत सरकार में विभिन्न मंत्री पदों पर जो है अपने जो है एक प्रकार से पद मतलब पदासीन रहे। उन्नीस सौ तिरानवे छियानवे, उन्नीस सौ तिरानवे छियानवे तक उत्तर प्रदेश के राज्यपाल के पद पर भी ये रहे। इसके बाद कैलाश चंद्र जोशी की अगर बात करें तो उन्नीस सौ उनतीस में जो है इनका जन्म हुआ देवास के अंतर्गत। 1977 में जो है ये 1977 को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री भी बने थे। अर्जुन सिंह की अगर बात करें तो उन्नीस सौ तीस में जो है ये सीधी सीधी जिले के अंतर्गत इनका जन्म हुआ। मध्य प्रदेश के विभिन्न विभागों में मंत्री पर ये मंत्री पद पर बने रहे। उन्नीस सौ तिरसठ में ये जो है मध्य प्रदेश के कृषि मंत्री, उन्नीस सौ बहत्तर से सतहत्तर तक राज्य में शिक्षा मंत्री, उन्नीस सौ अस्सी में मध्य प्रदेश के सत्रहवें मुख्यमंत्री के पद पर यह है। ठीक है, भोपाल गैस कांड के समय जो है इन्हीं का कार्यकाल था। और 2004 से 9 के अंतर्गत मनमोहन सिंह की सरकार में केंद्र में मानव संसाधन विकास मंत्री के पद पर भी रहे। 2011 में इनकी मृत्यु हो गई। फिर माधवराव सिंधिया की अगर बात करें तो सिंधिया जो श्री सिंधिया, उनका जन्म ग्वालियर के महाराजा के यहाँ 1945 में हुआ था। इनकी माता का नाम विजया राजे तथा पिता का नाम जीवाजी राव सिंधिया था। उन्नीस सौ इकहत्तर से चौरासी तक जो है ये तक से जो गुना या गुना से उन्नीस सौ चौरासी से निन्यानवे तक ग्वालियर से, निन्यानवे से 2000 तक गुना से लोकसभा सांसद के रूप में रहे। उन्नीस सौ छियासी से नवासी के बीच में रेल मंत्री के रूप में रहे और 2001 में विमान दुर्घटना में इनकी मृत्यु हो जाती है। ठीक है, उसके बाद उमा भारती का अगर बात करें तो मध्य प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री, इनका जन्म उन्नीस सौ उनसाठ में उन्नीस सौ उनसाठ को जो है टीकमगढ़ जिले में इनका जन्म हुआ। 2003 को मध्य प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री के रूप में रही। 2014 में झांसी लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र में सोलहवीं लोकसभा की सांसद भी चुनी गई। ठीक है, ये सारी चीज़ इनके बारे में देखने को मिलती है। डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा की अगर बात करें तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन है। इनका जन्म 1918 को देखने को मिलता है। 1918 में भोपाल में हुआ था। उन्नीस सौ बावन से छप्पन तक भोपाल स्टेट के मुख्यमंत्री, छप्पन में मध्य प्रदेश के गठन के बाद डॉक्टर शर्मा जो है राज्य राज्य मंत्रिमंडल में मंत्री बने। 25 जुलाई उन्नीस सौ बयानवे से 25 जुलाई उन्नीस सौ सतहत्तर तक भारत के राष्ट्रपति भी रहे और देश के नौवें राष्ट्रपति बनने से पूर्व ये जो है भारत के आठवें उपराष्ट्रपति भी थे। डॉक्टर शर्मा जो है इनके द्वारा लिखी गई पुस्तक Congress approach to international affairs और इनका निधन जो उन्नीस सौ निन्यानवे में हो गया। अटल बिहारी वाजपेयी काफ़ी इंपॉर्टेंट पर्सन है। इनका जन्म 25 दिसंबर 1924 को यहाँ पे जो है हुआ था और इनके जन्म दिवस पर कौन सा दिवस मनाया जाता है भारत के अंतर्गत, ठीक है, तो आपको बताना 25 दिसंबर को, ठीक है, कमेंट बॉक्स में। इसके बाद ये जो है जो 12 बार सांसद भी रहे, 10 बार लोकसभा के लिए भी चुने गए, ठीक है, दो बार राज्यसभा के लिए चुने गए। उन्नीस सौ छियानवे में भी प्रधानमंत्री बने तो सरकार जो है केवल तेरह दिन तक चली। फिर अंठानवे निन्यानवे में तेरह महीने तक वो रहे और निन्यानवे से दो हज़ार तक तक वो है अपना पूरा कार्यकाल यहाँ पर रहे। ठीक है, हिंदी के कवि, पत्रकार, प्रखर वक्ता, इनके बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं। सोलह अगस्त दो हज़ार अठारह को इनका निधन हो गया। ठीक है, प्रकाश चंद्र सेठी की बात करें तो प्रकाश चंद्र सेठी का जन्म अक्टूबर 1920 में जो है इनका जन्म हुआ और मध्य प्रदेश कांग्रेस के प्रमुख नेताओं में से एक माने जाते हैं। मुख्यमंत्री पद पर भी रहे ये बहत्तर से पचहत्तर तक मध्य प्रदेश के अंतर्गत। शबनम मौसी एक प्रकार से हम देखें तो जो है ये दो हज़ार, 2000 में शहडोल जिले के अंतर्गत जो है सोहागपुर विधानसभा क्षेत्र से उपचुनाव में विधायक पद हेतु निर्वाचित होने वाली भारत की पहली किन्नर है देखने को मिलता है।
यदि आप MPPSC और व्यापम से संबंधित एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो Unacademy आपके लिए लेकर आया है आकर्षक Free Plan. और Free Plan के अंदर आपको क्या मिलने वाले हैं, पाँच सौ ज़्यादा Free Live classes मिलेगी यहाँ पे हर वीक डाउट क्लियरिंग सेशन के साथ। वीकली मॉक Free Test यहाँ पे चलते हैं और Free Live Quiz यहाँ पे चलती है। बीस हज़ार से ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ पर सभी सब्जेक्ट को मिलाकर कराए जा रहे हैं। T twenty free live quiz यहाँ पे चलती है, बीस क्वेश्चन होते हैं, बीस मिनट में आपको इसका आंसर देना होता है। डेली सीरीज आठ बजे चलती है। इसके लिए आपको करना क्या है, इसके लिए आपको डाउनलोड करना है Unacademy का ऐप और MPPSC से संबंधित गोल चूज करना है। और यहाँ पे MPPSC आपको गोल चूज करके आपको यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा प्रोमो कोड डालने का। यहाँ पे प्रोमो कोड डालिए SARKAR10, याद रहे SARKAR10 प्रोमो कोड डालने के बाद ही आप इस Free Plan को अनलॉक कर सकते हैं। तो इस फ्री, Free Plan को अनलॉक करने के लिए प्रोमो कोड डालिए SARKAR10 और आप इस प्लान को ले सकते हैं। यदि आप MPPSC prelims 2020 को क्लियर करना चाहते हैं तो यहाँ पे Unacademy प्रेजेंट कर रहा है मेगा फ्री एमसीक्यू फेस्टिवल। पाँच दिन फ्री रिवीजन कैंप है फॉर टारगेट MPPSC प्रीलिम्स 2020 के लिए। तेईस जनवरी से ये शुरू हो रहा है, सत्ताईस जनवरी तक है और यहाँ पे आप इसमें ज्वाइन कर सकते हैं। और साथ ही साथ यहाँ पे चैंपियनशिप चल रही है MPPSC prelims 2020 की। यदि आप इसमें पार्टिसिपेट करते हैं तो टॉप थ्री रैंकर्स को यहाँ पे मिलेगा एक महीने का फ्री प्लस सब्सक्रिप्शन। ये आप तारीख देख सकते हैं, इन तारीखों पे आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। यदि आप अपनी ऑलराउंड प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो यहाँ पे Unacademy के आप प्लस बैचेस की तरफ जा सकते हैं। यहाँ पे प्रीलिम्स को क्लियर करने के लिए यहाँ पे एक बैच है द अल्टीमेट सिक्सटी डेज कोर्स का, यहाँ पे आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। सिक्सटी डेज का ये क्रैश कोर्स है यहाँ पे। और प्रीलिम्स के लिए एक बैच और यहाँ पे MPPSC prelims यहाँ पे सिक्सटी डेज का रिवीजन कोर्स है यहाँ पे थ्रू एमसीक्यू सीरीज, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। और यहाँ पे यदि आप तैयारी अपनी MPPSC की शुरू से करना चाहते हैं तो यहाँ पे दस महीने का फाउंडेशन बैच है, आप इसे ज्वाइन कर, कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको शुरू से एकदम बताया जाएगा कि किस प्रकार से आपको अपनी तैयारी करनी है। और संपूर्ण ज्ञान सीरीज और ये संकल्प MPPSC prelims के बैच को आप ज्वाइन कर सकते हैं। यदि आप ऑलरेडी रिवीजन मोड में हैं तो इसको इन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। और इसके बाद यदि आप दो हज़ार उन्नीस का प्रीलिम्स क्लियर कर चुके हैं तो स्वप्न पूर्ति बैच यहाँ पे चलाया जा रहा है। पैंतीस दिन में आप MPPSC की मुख्य परीक्षा में उत्तर लेखन का अभ्यास यहाँ पे कर सकते हैं और हिंदी मीडियम के लिए ये विशेष है। इसके लिए करना क्या है, आपको MPPSC और व्यापम संबंधित एग्जाम गोल चूज करना है और प्लस कोर्सेज में जाकर गेट सब्सक्रिप्शन करना है। और यहाँ पे आपको इस प्रकार का इंटरफेस यहाँ पे मिलेगा। यहाँ पे अपने पसंदीदा प्लान को यहाँ पे चूज करके यहाँ पे आप प्रोमो कोड डालिए SARKAR10, SARKAR10 promo code डालने से आपको दस परसेंट तक का डिस्काउंट यहाँ पे मिलेगा। Download Unacademy app now and let's crack it.
इसके बाद हम देखें कुछ प्रमुख कलाकार मध्य प्रदेश के अंतर्गत, जैसे कि तानसेन की बात करें, काफ़ी इंपॉर्टेंट पर्सन है। इनका जन्म जो है 1506 को ग्वालियर जिले के बेहट गांव में हुआ था। सर्वप्रथम इन्हें रीवा के राजा रामचंद्र अपने दरबार में लाए। सम्राट अकबर उन्हें अपने साथ ले गए वहाँ से, नवरत्नों में उनको शामिल किया गया। ठीक है, हाफिज़ अली खां की बात करें तो सुप्रसिद्ध सरोद वादक हाफिज़ अली खां, इनका जन्म अठारह सौ अट्ठासी में ग्वालियर में हुआ था। उन्नीस सौ नब्बे में इन्हें पद्म भूषण, उन्नीस सौ, उन्नीस सौ नब्बे नहीं, उन्नीस सौ साठ में इनको पद्म भूषण दिया गया। ठीक है, और उन्नीस सौ बहत्तर में इनका निधन हो गया। फिर बाबा अलाउद्दीन खां की बात करें तो अठारह सौ तिरानवे में इनका जन्म हुआ, सरोद सम्राट के नाम से ये विख्यात है। उसके बाद हबीब तनवीर की अगर बात करें तो ये प्रसिद्ध नाटककार एवं रंगकर्मी देखने को मिलता है। उन्नीस सौ तेईस को इनका जन्म जो है अविभाजित मध्य प्रदेश के रायपुर जिले में हुआ। इन्हें नाटकों के निर्देशक के रूप में ख्याति प्राप्त है। इन्हें कई राष्ट्रीय पुरस्कार के अलावा रमन मैग्सेसे पुरस्कार से भी ये सम्मानित है। अमजद अली खान की बात करें तो ये जो है 1945 को इनका जन्म हुआ, अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त ये सरोद वादक है, ठीक है। पंडित ओम प्रकाश चौरसिया की अगर बात करें तो 1946 में इनका जन्म हुआ और ये विश्वविख्यात संतूर वादक माने जाते हैं, ठीक है। आमिर खान की बात करें तो उन्नीस सौ बारह में उन्नीस सौ बारह में इनका जन्म हुआ और ये इंदौर में जन्मे ख्याल ख्याल जो गायक है उस्ताद आमिर खान को भारत शासन के अकादमी पुरस्कार व पद्म भूषण से भी सम्मानित किया जा चुका है। बेगम असगरी बाई की बात करें तो बेगम असगरी बाई जो है उनका जन्म छतरपुर में 1918 में इनका जन्म हुआ और ये मेवाती घराने से संबंधित है। अन्नू कपूर की बात करें, नाम भी सुना होगा आपने, भारतीय फिल्म अभिनेता एक प्रकार से अन्नू कपूर, इनका जन्म 1956 को देखने को मिलता है। 1956 में भोपाल में हुआ था और अन्नू कपूर ने अपना फिल्मी करियर जो है एक रुका हुआ फैसला से शुरू किया। अली अकबर खां की बात करें तो अली अकबर खां का जो जन्म है वो हमको देखने को मिलता है 1922 में, आ, मतलब वर्तमान बांग्लादेश जहाँ वहाँ पे देखने को मिलता है और ये मैहर घराने के भारतीय शास्त्रीय संगीत सरोद वादक थे। इसके बाद जया बच्चन की बात करें तो इनका जन्म जो है 1948 में यहाँ हुआ था जबलपुर के अंतर्गत। फिर बात करते हैं जावेद अख्तर की, तो इनका जन्म जो है 1945 में हुआ था ग्वालियर के अंतर्गत। ये प्रसिद्ध कवि एवं फिल्म पठा पटकथा जो लेखक हैं माने जाते हैं। विष्णु चिंचलकर, तो इनका जन्म जो है 1917 में हुआ था मध्य प्रदेश के देवास जिले में, चित्रकार के रूप में देखने को मिलते हैं। कुमार गंधर्व की अगर बात करें तो 1924 में इनका जन्म हुआ था कर्नाटक के धारवाड़ में और तपेदिक की बीमारी के कारण ये स्वास्थ्य लाभ हेतु देवास आ गए थे, ठीक है। इसके बाद कृष्णराव शंकर पंडित की अगर बात करें तो ये जो है हम यहाँ देखें कृष्णराव शंकर पंडित जो है अठारह सौ तिरानवे में ग्वालियर में इनका जन्म हुआ। इनके पिता पंडित शंकर राव टप्पा व ख्याल शैली में पारंगत थे, ठीक है। इसके अलावा हम देखें तो यहाँ देखिए जादूगर आनंद, जादूगर आनंद का नाम नाम आपने सुना ही होगा। उन्नीस सौ बावन में इनका जन्म हुआ मध्य प्रदेश के जबलपुर में और छः वर्ष की उम्र में ही उन्होंने अपना जो पहला शो है छत्तीसगढ़ के रायपुर में दिया था। इसके अलावा जॉनी वॉकर की अगर बात करें तो प्रदेश मध्य प्रदेश के अंतर्गत नवंबर मतलब जो इंदौर है, इंदौर के अंतर्गत नवंबर 1926 में इनका जो है जन्म हुआ मुस्लिम वर्गीय परिवार में। और यहाँ देखिए 50 से 60 के दशक में इन्होंने हिंदी फिल्मों में हास्य अभिनेता के तौर पर यादगार भूमिका भी निभाई। 2003 में इनका निधन हो गया। किशोर कुमार की अगर बात करें तो यहाँ देखिए उन्नीस सौ उनतीस को इनका जन्म हुआ और ये काफ़ी अलग अलग चीज़ों में जो है माहिर थे। और यहाँ देखें तो देखिए आठ फिल्म फेयर पुरस्कार भी इनने जीत चुक जीत चुके। तेरह अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तासी को मुंबई में इनका निधन हो गया। लता मंगेशकर की बात करें तो लता मंगेशकर जो है यहाँ देखें तो भारत रत्न लता मंगेशकर का जन्म जो है यहाँ देखिए उन्नीस सौ उनतीस में इंदौर के अंतर्गत देखने को मिलता है मराठी परिवार में। लता जी जो है उन्होंने तीस से ज़्यादा भाषाओं में फिल्मी और गैर फिल्मी गाने भी यहाँ पे गाए हैं। आशुतोष राणा की अगर बात करें, आशुतोष राणा राम नारायण नीखरा उर्फ आशुतोष राणा का जन्म राणा का जन्म नरसिंहपुर यानी कि गाडरवाड़ा के अंतर्गत हुआ। यह हिंदी और तेलुगु फिल्म जगत के ख्याति प्राप्त अभिनेता देखने को मिलता है। उसके बाद नरेश मेहता, तो ये ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित नरेश मेहता का जन्म मध्य प्रदेश के शाजापुर जिले में हुआ। विट्ठल भाई पटेल की अगर बात करें तो ये गीतकार, समाजसेवी एवं राजनीतिक विट्ठल भाई पटेल का जन्म मध्य प्रदेश के सागर जिले में देखने को मिलता है। उसके बाद अब्दुल लतीफ़ खान, तो ये उन्नीस सौ चौंतीस में जन्मे, उन्नीस सौ चौंतीस में जन्मे ग्वालियर के अंतर्गत। पद्मश्री से भी इनको नवाजा जा चुका है। अशोक कुमार की बात करें तो ये उन्नीस सौ ग्यारह में इनका जन्म खंडवा के अंतर्गत हुआ था और ये जीवन नैया इनकी जो है पहली फिल्म देखने को मिलती है। उसके बाद देखें कुछ प्रमुख खिलाड़ी भी हम देख सकते हैं। देखिए मुश्ताक अली जैसे कि अगर बात करें तो ये जो है उन्नीस सौ चौदह में इनका जन्म हुआ था इंदौर के अंतर्गत और काफ़ी प्रसिद्ध क्रिकेटर। उन्नीस सौ चौंतीस में इन्होंने प्रथम टेस्ट खेला, उन्नीस सौ बावन में अंतिम अंतिम टेस्ट खेला, ठीक है, और दो हज़ार पाँच में इनका निधन हो गया। शंकर लक्ष्मण की अगर बात करें तो हॉकी खिलाड़ी है और देखिए उन्नीस सौ तैंतीस में इनका जन्म हुआ था। संध्या अग्रवाल, संध्या अग्रवाल किससे संबंधित है ये देखने को मिलता है। उन्नीस सौ तिरसठ में इनका जन्म इंदौर में हुआ और ये जो भारतीय महिला क्रिकेट टीम के प्रतिनिधित्व कर चुकी। सुशील दोषी की अगर बात करें तो ये उन्नीस सौ सैंतालीस में इनका जन्म हुआ, सुशील दोषी का इंदौर में, और ये क्रिकेट कमेंटेटर के रूप में देखने को मिलते हैं हिंदी भाषा के। मुस्कान किरार की बात करें तो मुस्कान किरार जो है जबलपुर में जन्म जन्म इनका हुआ, तीरंदाजी से रिलेटेड है ये। और एक बार एक और देखें नरेंद्र हिरवानी, तो ये उत्तर प्रदेश में जन्मे नरेंद्र हिरवानी, पिता मतलब इसके इनके जो पिता थे हिरवानी के पिता मध्य प्रदेश के थे और उन्होंने मध्य प्रदेश से ही घरेलू क्रिकेट में डेब्यू किया था। इसके अलावा कुछ और जैसे कैलाश सत्यार्थी आप जानते ही होंगे, उन्नीस सौ चौवन में इनका जन्म हुआ मध्य प्रदेश के विदिशा जिले में। इन्हें बाल अधिकार कार्यकर्ता के रूप में जाना जाता है। बचपन बचाओ आंदोलन के तहत इनको नोबेल का शांति पुरस्कार भी मिल चुका है दो हज़ार चौदह में। राजेश अग्रवाल मूल रूप से इंदौर के रहने वाले, वर्तमान समय में लंदन के जो है डिप्टी मेयर के रूप में देखने को मिलता है। उसके बाद अनिल काकोडकर, ये उन्नीस सौ तिरालीस में इनका जन्म हुआ बड़वानी के अंतर्गत और एक परमाणु वैज्ञानिक के रूप में जाने जाते हैं। तो ये तो थे कुछ इंपॉर्टेंट पर्सन जिनके बारे में हमने देखा। अब बात करते हैं इनके इनसे संबंधित कुछ क्वेश्चन जो कि आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो देखिए भारत के दसवें प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी का जन्म जो है मध्य प्रदेश के किस शहर में हुआ? तो ये देखिए सकते हैं हम, देखिए ग्वालियर शहर में इनका जन्म हुआ अटल बिहारी वाजपेयी का। तो इनकी जो डिस्क्रिप्शन आप देख सकते हैं, ठीक है। मध्य प्रदेश से संबंधित कौन सा व्यक्ति तो भारत का राष्ट्रपति बना था? तो ये शंकर डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा जो थे भारत के राष्ट्रपति के रूप में बन चुके हैं, ठीक है।
डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म मध्य प्रदेश के किस शहर में हुआ? तो ये जो है मऊ, मऊ के अंतर्गत, इंदौर के अंतर्गत देखने को मिलता है, ठीक है। इनमें से किस नेता का जन्म मध्य प्रदेश में नहीं हुआ? तो वहाँ हम देख सकते देखिए चंद्रशेखर आज़ाद का जन्म हुआ, बी आर अंबेडकर का जन्म भी हुआ और शंकर दयाल शर्मा का भी, परंतु मोहनदास करमचंद गांधी का जन्म यहाँ पे नहीं हुआ। तो ये मध्य प्रदेश में नहीं हुआ। इनका जन्म हम देखें तो देख सकते देखिए पोरबंदर गुजरात में हुआ, बाकी का आप देख सकते हैं सभी का मध्य प्रदेश में हुआ। तो इनका आप स्क्रीनशॉट लेकर पढ़ सकते हैं जन्म सहित। ग्वालियर में पैदा हुए और प्रसिद्ध हिंदी लेखक जो कांग्रेस के दिग्गज नेता वो देखने को मिलता है गणेश शंकर, इसका राइट आंसर है। प्रहलाद सिंह टिपनिया कौन है? तो प्रहलाद सिंह टिपनिया मालवी जो बोली है उसके लोकनायक यहाँ पे देखने को मिलते हैं। उसके बाद श्रुति अधिकारी मध्य प्रदेश की एक प्रख्यात हस्ती है, वो किस क्षेत्र से संबंधित? तो ये देख सकते हैं बादन से संबंधित यहाँ पे इनका जो है क्षेत्र है संतूरवादी का। मध्य प्रदेश की वह पहली महिला सांसद जो लोकसभा अध्यक्ष चुनी गई। तो ये देखिए ये जो है सुमित्रा महाजन, ये लोकसभा अध्यक्ष के रूप में यहाँ देखने को मिलती है दो हज़ार छः जून जो सोलहवीं लोकसभा थी उसके अंतर्गत, ठीक है। भोपाल के भारत भवन को डिजाइन करने वाला वास्तुकार की अगर बात करें तो चार्ल्स कोरिया, इसका राइट आंसर। प्रसिद्ध गीत गायक स्वर्गीय किशोर कुमार का संबंध मध्य प्रदेश के किस शहर से था? तो ये देखिए खंडवा शहर से ये संबंधित थे। उसके बाद सुर साम्राज्ञी जो लता मंगेशकर, उनका जन्म मध्य प्रदेश के किस शहर में हुआ? तो ये मध्य प्रदेश की औद्योगिक राजधानी इंदौर के अंतर्गत। उसके बाद मध्य प्रदेश के उज्जैन शहर में निम्न में से प्रसिद्ध व्यक्ति का जन्म हुआ था। तो ये देखिए शरद जोशी का जन्म जो है उज्जैन शहर में हुआ था, ठीक है। उसके बाद महेश श्रीवास्तव निम्न में से किस गीत के लेखक है? तो महेश श्रीवास्तव अगर देखें तो ये देखिए मध्य प्रदेश का राज्य गीत जो आपको पता होगा, देखिए सुख जो है देखिए सुख का दाता, सुख सबका साथी, सु, सुख का यह संदेश, ये आप पूरा देख सकते हैं, पूरा गीत आप गूगल सर्च करके पढ़ भी सकते हैं। उसके बाद बड़वानी मध्य प्रदेश में पैदा हुए भारत के परमाणु ऊर्जा आयोग के पूर्व अध्यक्ष की अगर बात करें तो ये अनिल काकोडकर, जिनके बारे में हमने अभी पढ़े हैं पीछे। नेक्स्ट है ग्वालियर में पैदा हुए विश्व प्रसिद्ध गणितज्ञ जिनके नाम पर एक एल्गोरिदम का नाम भी है, तो ये हम देख सकते हैं नरेंद्र कर्माकर, ये जो है ग्वालियर में पैदा हुए और प्रसिद्ध गणितज्ञ भी है जिनके नाम पर एक एल्गोरिदम का नाम भी है। भोपाल में पैदा हुए भारतीय रिजर्व बैंक के वर्तमान गवर्नर की अगर बात करें तो रघुराम रघुराम गोविंद राजन, ठीक है, रघुराम राजन के नाम से जिनको जाना जाता है, तेईसवें गवर्नर थे आरबीआई के 2013 से 2016। विदिशा में पैदा हुए बचपन बचाओ आंदोलन के संस्थापक और नोबेल पुरस्कार विजेता की अगर बात करें तो कैलाश सत्यार्थी यहाँ देखने को मिलता है, ऐसा नंबर का आंसर है। भारतीय चलचित्र उद्योग के प्रसिद्ध कहानीकार गीतकार का नाम बताइए जो मध्य प्रदेश के ग्वालियर शहर से संबंधित, तो ये जावेद अख्तर यहाँ राइट आंसर होगा। नर्मदा बचाओ आंदोलन के लिए जो है निम्न में निम्न में से किसके साथ जुड़ा हुआ है, तो ये देखिए मेधा पाटकर जो है इसका राइट आंसर है।
नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी महिला लोकमाता के नाम से प्रसिद्ध है? तो ये जो है अहिल्याबाई होलकर जो है लोकमाता के नाम से प्रसिद्ध है। मध्य प्रदेश में जन्म लेने वाले भारत के प्रधानमंत्री का नाम बताइए। तो ये देखिए अटल बिहारी वाजपेयी, जो कि मध्य प्रदेश के अंतर्गत जो है पैदा हुए और अटल मतलब जो है प्रधानमंत्री के पद पर वो बने रहे। तेरह दिन तेरह महीने और पूरा पाँच मतलब पाँच बार, तीन बार प्रधानमंत्री के रूप में चुने गए। निम्नलिखित में से जो है राजनीतिज्ञों में से किसका जन्म मध्य प्रदेश में हुआ था? तो ये देखिए अटल बिहारी वाजपेयी, यहाँ जो यहाँ इसका राइट आंसर होगा, जो इसके बारे में हमने अभी पढ़े पीछे। विदिशा में पैदा हुए, ये तो हमने पहले पढ़ लिए, कैलाश सत्यार्थी, ठीक है। नरेंद्र करमरकर एक प्रसिद्ध गणितज्ञ, इनका जन्म कहाँ हुआ? तो ये ग्वालियर के अंतर्गत इनका जन्म हुआ। प्रसिद्ध कार्यकर्ता मेधा पाटकर किस आंदोलन से संबंधित हुई? नर्मदा बचाओ आंदोलन से संबंधित है। इसके बाद मध्य प्रदेश में कौन, मध्य प्रदेश के कौन से शहर में विख्यात अभिनेता भारत सक्सेना का जो है, सॉरी शरत सक्सेना जो है, शरत सक्सेना का जन्म हुआ यहाँ पे मध्य प्रदेश के कौन से शहर में? तो यहाँ देख सकते हैं, देखिए सतना के अंतर्गत जो है इनका जन्म हुआ शरत सक्सेना का। फिर देश एक राग में कार्य के लिए कौन प्रसिद्ध है? तो यहाँ देखिए ये भागवत रावत यहाँ पे देश एक राग के लिए प्रसिद्ध है। तो ये कंप्लीट रूप से हमने यहाँ देखिए कुछ क्वेश्चन देखे, कुछ व्यक्तित्व जो है उनके यहाँ पर कंप्लीट रूप से ओवरव्यू देखा। तो ये सारी चीज़ हमारी यहाँ कंप्लीट हो गई। आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, कंप्लीट रूप से जो मटेरियल है आपको यहाँ पे मिल जाएगा। Discussion Group को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो सारी चीज़ आपको वहाँ उपलब्ध हो जाएगी। मेंस के जो कंप्लीट टॉपिक है आपको प्लेलिस्ट के अंतर्गत मिल जाएंगे। जो भी MPPSC 2020 का जो नया सिलेबस उसके according subject wise unit wise आपको वहाँ पे मिल जाएंगे सारे लेक्चर डिटेल में, ठीक है। तो उनको जाकर आप कंप्लीट अपनी मेंस की तैयारी कर सकते हैं। उत्तर लेखन के अंतर्गत उत्तर लेखन का कार्य किया जाता है तो उसमें भी आप जोड़ सकते हैं। सारी चीज़ों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ देखिए एक, एक आध टॉपिक और बचा, एक टॉपिक हम कंप्लीट कर लेंगे तो हमारा जो है कंप्लीट एमपी यहाँ पे हो जाएगा। फिर कंप्लीट एमपी आपको तेरह घंटे का जो है एक लेक्चर मिल जाएगा, जिसकी पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, Discussion Group में आप जुड़ोगे तो, ठीक है। कंप्लीट जो लेक्चर है उसको आने के बाद, ठीक है। तो मिलते हैं इसके बाद जो एक और हम देखेंगे, जो नेक्स्ट टॉपिक है वो नेक्स्ट क्लास में देखते हैं।
यदि आप MPPSC और व्यापम से संबंधित एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो Unacademy आपके लिए लेकर आया है आकर्षक Free Plan. और Free Plan के अंदर आपको क्या मिलने वाले हैं, पाँच सौ ज़्यादा Free Live classes मिलेगी यहाँ पे हर वीक डाउट क्लियरिंग सेशन के साथ। वीकली मॉक Free Test यहाँ पे चलते हैं और Free Live Quiz यहाँ पे चलती है। बीस हज़ार से ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ पर सभी सब्जेक्ट को मिलाकर कराए जा रहे हैं। T twenty free live quiz यहाँ पे चलती है, बीस क्वेश्चन होते हैं, बीस मिनट में आपको इसका आंसर देना होता है। डेली सीरीज आठ बजे चलती है। इसके लिए आपको करना क्या है, इसके लिए आपको डाउनलोड करना है Unacademy का ऐप और MPPSC से संबंधित गोल यूज़ करना है। और यहाँ पे MPPSC आपका गोल यूज़ करके आपको यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा प्रोमो कोड डालने का। यहाँ पे प्रोमो कोड डालिए SARKAR10, याद रहे SARKAR10 प्रोमो कोड डालने के बाद ही आप इस Free Plan को अनलॉक कर सकते हैं। तो इस फ्री, Free Plan को अनलॉक करने के लिए प्रोमो कोड डालिए SARKAR10 और आप इस प्लान को ले सकते हैं। यदि आप MPPSC prelims 2020 को क्लियर करना चाहते हैं तो यहाँ पे Unacademy प्रेजेंट कर रहे हैं मेगा फ्री एमसीक्यू फेस्टिवल। पाँच दिन फ्री रिवीजन कैंप है फॉर टारगेट MPPSC प्रीलिम्स 2020 के लिए। तेईस जनवरी से ये शुरू हो रहा है, सत्ताईस जनवरी तक है और यहाँ पे आप इसमें ज्वाइन कर सकते हैं। और साथ ही साथ यहाँ पे चैंपियनशिप चल रही है MPPSC prelims 2020 की। यदि आप इसमें पार्टिसिपेट करते हैं तो टॉप थ्री रैंकर्स को यहाँ पे मिलेगा एक महीने का फ्री प्लस सब्सक्रिप्शन।
ये आप तारीख देख सकते हैं, इन तारीखों पे आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। यदि आप अपनी ऑलराउंड प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो यहाँ पे Unacademy के आप प्लस बैचेस की तरफ जा सकते हैं। यहाँ पे प्रीलिम्स को क्लियर करने के लिए यहाँ पे एक बैच है द अल्टीमेट 60 डेज कोर्स का, यहाँ पे आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। 60 डेज का ये क्रैश कोर्स है यहाँ पे। और प्रीलिम्स के लिए एक बैच और यहाँ पे MPPSC prelims, यहाँ पे 60 डेज का रिविजन कोर्स है यहाँ पे थ्रू MCQ series, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। और यहाँ पे यदि आप तैयारी अपनी MPPSC की शुरू से करना चाहते हैं तो यहाँ पे 10 महीने का फाउंडेशन बैच है, आप इसे ज्वाइन कर, कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको शुरू से एकदम बताया जाएगा कि किस प्रकार से आपको अपनी तैयारी करनी है। और संपूर्ण ज्ञान सीरीज और ये संकल्प MPPSC prelims के बैच को आप ज्वाइन कर सकते हैं। यदि आप ऑलरेडी रिवीजन मोड में हैं तो इस इन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। और इसके बाद यदि आप 2019 का प्रीलिम्स क्लियर कर चुके हैं तो स्वप्नपूर्ति बैच यहाँ पे चलाया जा रहा है। 35 दिन में आप MPPSC की मुख्य परीक्षा में उत्तर लेखन का अभ्यास यहाँ पे कर सकते हैं और हिंदी मीडियम के लिए ये विशेष है। इसके लिए करना क्या है, आपको MPPSC और व्यापम संबंधित एग्जाम गोल चूज करना है और प्लस कोर्सेज में जाकर गेट सब्सक्रिप्शन करना है। और यहाँ पे आपको इस प्रकार का इंटरफेस यहाँ पे मिलेगा। यहाँ पे अपने पसंदीदा प्लान को यहाँ पे चूज करके यहाँ पे आप प्रोमो कोड डालिए SARKAR10। SARKAR10 प्रोमो कोड डालने से आपको 10% तक का डिस्काउंट यहाँ पे मिलेगा। Download Unacademy app now and let's crack it.